So yes welcome to electrical department. Steel plant company की तरफ से न्यू रिक्रूटमेंट निकल कर आ रही है फॉर 2024। काफ़ी स्टूडेंट डिमांड करते हैं कि सर ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग यानी कि बीई बीटेक वालों के लिए भी जॉब अपडेट लेकर आएँ, तो यहाँ पर ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग और डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग की पोजीशन के लिए बम्पर वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। किसी भी प्रकार का कोई एक्सपीरियंस का रिक्वायर्ड नहीं है। परमानेंट जॉब है, कोई कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब नहीं है। सैलरी की बात करें तो इसमें आपको बेहतरीन सैलरी देखने को मिल जाएगा। टॉप एमएनसी कंपनी है तो इसमें आपको 7.3 लाख पर एनम का सीटीसी देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो में हम कंप्लीट जानकारी आपको देंगे कि कैसे आपको इसमें अप्लाई करना है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लीजिए इसी प्रकार से जेन्युइन और ऑथेंटिक जॉब अपडेट पाने के लिए। तो चलिए अब चलते हैं वैकेंसी के मेन नोटिफिकेशन पर। सबसे पहले हम बात करेंगे ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग की पोजीशन के लिए, इसके बाद डिप्लोमा इंजीनियर ट्रेनिंग। कंपनी का नाम है एमएनएस इंडिया यानी कि Arcelor Mittal Nippon steel India. आपका जो इसमें वर्क होगा स्टील मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में आपको वर्क देखने को मिलेगा और ये कंपनी अब इंडिया में एक्सपेंड कर रही है, तो इसमें काफ़ी सारे रिक्रूटमेंट आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर अभी जो वैकेंसी निकाला गया है जीईटी और डीईटी की पोजीशन के लिए निकाला गया है। परमानेंट जॉब है, कोई कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब नहीं है। ऑल ब्रांच के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर पाएंगे। पर देख सकते हैं Arcelor Mittal Nippon steel India का ये ऑफिशियल लिंक्डइन पेज है। अभी छह घंटे पहले ही ये वैकेंसी जो है लिंक्डइन पर पोस्ट किया गया है। तो जल्दी से अगर आप इसमें अप्लाई करेंगे तो सिलेक्ट होने का ज़्यादा चांस है। और अप्लाई करने की जो अंतिम तिथि है सात अप्रैल, तो आपको सात अप्रैल से पहले इसमें अप्लाई कर देना है। यहाँ पर देख सकते हैं कौन सी वैकेंसी निकाली गई है, तो graduate engineer trainee GET programme के लिए वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें बीई बीटेक के कैंडिडेट एलिजिबल होंगे। ब्रांच की बात कर लेते हैं कौन कौन से ब्रांच के कैंडिडेट एलिजिबल हैं। तो अगर आपने बीई बीटेक कर रखा है मैकेनिकल ब्रांच से या फिर इलेक्ट्रिकल ब्रांच से, सिरेमिक, सिविल या फिर मेटलर्जी, इनमें से किसी भी ब्रांच में अगर आपने बीई बीटेक कर रखा है और आपके पास डिप्लोमा में या फिर ट्वेल्थ में 60 परसेंट मार्क्स हैं और बीई बीटेक में 60 परसेंट मार्क्स है, तो आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पर इन्होंने डायरेक्ट लिंक प्रोवाइड कर रखा है, इस लिंक को हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देंगे। इसके साथ साथ यहाँ पर देख सकते हैं कुछ पोस्ट भी किया गया है कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में आपका जो बीई बीटेक डिप्लोमा या फिर ट्वेल्थ में आपके पास 65 परसेंट मार्क्स से कम नहीं होना चाहिए। यहाँ पर क्राइटेरिया को थोड़ा बढ़ा दिया गया है। नॉर्मली क्या होता है, सिक्सटी परसेंट का क्राइटेरिया रखा जाता है, एकेडमिक रिकॉर्ड जो होना चाहिए सिक्सटी परसेंट होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर इन्होंने सिक्सटी फाइव परसेंट रखा है। और कोई भी आपका इसमें एक्टिव बैकलॉग नहीं होना चाहिए। बीई बीटेक जो 2024 में जिनका कंप्लीट होगा, अगर आप इसके पहले के भी पास आउट है तो भी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। ब्रांच हमने बता दिया है, ठीक है। तो चलिए डायरेक्ट हम पहले बात कर लेते हैं जीईटी में आपको कैसे अप्लाई करना है, इसके बाद हम डीईटी की पोजीशन के लिए बात करेंगे। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट लिंक दिया गया है, वहां से क्लिक करके आप अप्लाई लिंक पर पहुंच जाएंगे। अप्लाई लिंक पर जैसे क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा और यहाँ पर कंपनी के बारे में पहले डिटेल में दिया रहेगा और कौन सा पोजीशन है, ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग प्रोग्राम के लिए यहाँ पर वैकेंसीज निकाली गई हैं। कंपनी के बारे में आप लोग डिटेल में पढ़ लीजिएगा। अब डिटेल इसके बाद यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में दिया गया है। आपका जो 65 मार्क्स होना चाहिए टेंथ में भी, ट्वेल्थ में भी, बीटेक में, या बीटेक का भी अगर सेवन सेमेस्टर आपका चल रहा है तब भी उसमें आपका 65 परसेंट मार्क्स होना चाहिए। ठीक है, ब्रांच हमने बता दिया है, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, मेटलर्जी और सिविल ब्रांच भी एलिजिबल है। आगे आप जब अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा। जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में दिया गया है, ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग का पोजीशन होगा और कंपनी जो है आपका एम एन एस इंडिया कंपनी है और ये कंपनी आपका जॉब लोकेशन कहाँ पर होगा, तो जहाँ जहाँ पर एम एन एस इंडिया कंपनी का प्लांट है वहाँ पर आपको जॉब लोकेशन देखने को मिल जाएगा। रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करें तो जो भी कैंडिडेट इसमें सिलेक्ट होंगे जीईटी की पोजीशन के लिए उनको ट्वेल्व मंथ के ट्रेनिंग पीरियड पर रखा जाएगा और इसके बाद ट्रेनिंग पीरियड कंप्लीट होने के बाद आपको इसमें परमानेंट किया जाएगा। ठीक है, लास्ट डेट टू अप्लाई तो सात अप्रैल तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा, बेसिक सा डिटेल्स आपको भरना है और इस प्रकार से आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो अप्लाई करते समय यहाँ पर देख सकते हैं कौन कौन से ब्रांच के कैंडिडेट एलिजिबल हैं। Mechanical engineering, electrical engineering, metallurgy engineering, ceramic और सिविल। इसमें मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो इसमें आप अप्लाई करेंगे, अगर आपका रिज्यूमे शॉर्टलिस्टेड होता है कंपनी में तो एमएनएस की तरफ से आपके पास असेसमेंट के लिए मेल आएगा। असेसमेंट के बाद आपका इसमें इंटरव्यू होता है। इंटरव्यू क्लियर करने के बाद आपका मेडिकल और फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और इसमें इसके बाद ज्वाइनिंग दे दिया जाता है। सैलरी की बात करें इसमें आपको जीईटी की पोजीशन के लिए सैलरी जो होगा आपका 7.3 लाख पर एनम का सीटीसी आपको देखने को मिलेगा। पर मंथ इन हैंड सैलरी की बात करें तो आपको चालीस से पैंतालीस हज़ार रुपये, चालीस से पैंतालीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको इन हैंड सैलरी देखने को मिलेगा। तो इसमें सैलरी के अलावा काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ लाइक है, एकोमोडेशन फैसिलिटीज़ हो गया, मेडिकल फैसिलिटीज़ हो गया और ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ हो गया, ये सारी फैसिलिटीज़ भी आपको देखने को मिलेगा। तो काफ़ी अच्छी कंपनी है और कैरियर ग्रोथ भी काफ़ी अच्छा है। जो भी बी ई बी टेक के स्टूडेंट हैं इसमें आप लोग जरूर से अप्लाई कीजिएगा। चलिए अब डायरेक्ट हम बात कर लेते हैं जो डी ई टी की पोजीशन के लिए वैकेंसीज निकाली गई। यहाँ पर देख सकते हैं डी ई टी की पोजीशन के लिए भी एम एन एस कंपनी की तरफ से वैकेंसीज निकाला गया था। अभी वो लिंक क्लोज नहीं हुआ है, तो जो स्टूडेंट अभी तक अप्लाई नहीं किए हैं वो अगर इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं डिप्लोमा इंजीनियर की पोजीशन के लिए वैकेंसी है। कौन कौन से ब्रांच के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे तो ऑलमोस्ट ऑल ब्रांच के कैंडिडेट एलिजिबल हैं। अगर आप 2022 से 2023 में डिप्लोमा पास किए हैं और आपका ब्रांच जो है ceramic, civil, chemical, computer, electrical, instrumentation, mechanical, metallurgy, electronics, communication engineering है तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और इसमें आपको बीटेक भी कराया जाएगा और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में हमने आपको पहले भी बता चुके हैं। इसमें आपका 60% मार्क्स होना चाहिए डिप्लोमा में और कोई भी एक्टिव बैकलॉग नहीं होना चाहिए। डेट ऑफ बर्थ की बात करें तो आपका डेट ऑफ बर्थ जो है 1 मई 2002 से लेकर 1 मई 2006 के बीच का होना चाहिए। और इसमें आपका जो इसमें भी काफ़ी सारी अच्छा सैलरी और फैसिलिटीज़ भी इसमें देखने को मिलेगा। तो इसका डायरेक्ट लिंक आपको हम वीडियो का डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देंगे। और इसके रिक्रूटमेंट प्रोसेस की बात करें तो कई कॉलेज में कैंपस के थ्रू भी इसमें सिलेक्शन होता है और ऑफ कैंपस भी होता है। तो जो ऑफ कैंपस वैकेंसी आता है वो अपने हम टेलीग्राम चैनल पर बता देते हैं। और अभी इसके रिक्रूटमेंट प्रोसेस में इसका इंटरव्यू हो चुका है, अभी किसी को ऑफर लेटर नहीं आया है। ठीक है, तो जैसे इसका ऑफर लेटर आता है तो आपको हम टेलीग्राम चैनल पर इन्फॉर्म कर देंगे। बाकी जीईटी के लिए काफ़ी अच्छी रिक्रूटमेंट है, आप लोग इसमें जरूर से अप्लाई कीजिएगा। अप्लाई करने का लिंक और नोटिफिकेशन का लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।